हेलो, बुड मॉर्निंग स्टूदेंट्स, तुडेः वी आरोन क्लास टू मैट्स, चेप्टर नमबर सेवन, जगस एन, मगस पार्ट टू, रानी एड दा, मिल्कमेन, अनील इजे मिल्कमेन, ही गिवस ता सेम अमाउंट ओफ मिल्क एड रानी ज हाउस, एवरी दे, जो मिल्क 3-times, टू फिल राणी मिल्क पोट, जो राणी मिल्क पोट यूज करती है, उसको फिल करता है, टो 3-mukds होते हैं, यो 3-mukds जब उन्हें दूद देता है, पोट बकली मिल्क, जो रानी contr Спerkot लेके आती है, बकली मिल्क पोट, तो यूजे मग 3-ाईम्स टू पिल रानी ज मि क्लेरी थी वो नहीं दिया चेंज करके दे दिया जो भी रिजन होगा या धुला हुआ नी होगा जो भी रिजन है तो ममा ने उसको अलग पोट दिया ओके एवरी डे रानी जब रानी ये वाला पोट लेके आती थी तो क्या था फूल हो जाता था उपर टोप तक फिल होता था मिल्क से ओके बट टोड़े रानी फाउंड देट दा पोट वाज नोट फिल कम्प्लीटली अब रानी ने क्या पाया कि आज जो ममा ने जो पोट दिया था वो कम्प्लीटली फिल नहीं हुआ हो टूड़े अनील हैज गिवन मीलह स मिल्क आप वो क्या उसे तो यहां पूट ने मुझे कम दोट दिया है है कि आप ऐसा भी सो आप 會सा ही सोगधे हो डो यो थिंग अनील हैज गिवन रानी लेस मिल्क हैल्फ हर हूं तो नो इसका अंसर क्या लिखेंग है नो क्योंकि पहले पोट लेती थी वह स्मोल था जो आज पोट लिया वह बीग था तो इसलिए जो पहले जो वह यूज कर रही थी जो भी वेसल यूज कर रही थी उससे पोट बिग था अब आपको यह फांड आउट करना है ममा से पूछके यहां पर लिखेंगे कि आपके घर में डेली कितना मिलक आता है क्या करना है आपको फायव डिफ्रेंट टाइपस ओफ बिग वेसल फ्रों यूर किचन आपको अपनी कीचन से व्ग वेसल उठाने हैं तुछके फिल ओल उफ लफ दें वन बाई वन वीद वन जग उसमें आपको क्या करना है ओनली वन जग वोटर डालना है ओके full of water जो वन जग है आपको full of water का उन वेसल्स में डालना है only one जग ओके five वेसल्स में one वन जग डालोगे ओके what do you see why talk to your friends about it अब आप क्या देखोगे कि जो बड़ा बड़तल होगा वो तो वन जग से नहीं फिल होगा पूरे वोटर से फुल नहीं होगा बट जो स्मोल है जैसे ग्लास को अगर आप जग से फिल करोगी तो पानी बच भी जाएगा और ग्लास फुल भी हो जाएगा लाइक दिस अगर आप बगट लोगे उसमें वन जग पानी डालोगे तो बगट खाली भी रहेगी तो आपका क्या होगा we saw some vessels were filled and some were not filled तो हम क्या लिखेंगे, some जो vessels were filled and some were not filled ओके, now next, thrusty crow आपने thrusty crow की story पढ़िये न, एक कववा प्यासा था, घड़े में पानी थोड़ा था कववे ने डाले कंकर पानी आया, ओपर कववे ने पिया पानी, खतम हुई कहानी तो like this, यहाँ भी एक thrusty crow की story है, ओके, चरपी crow वाज, very thrusty, यहाँ पे crow है, जो चरपी crow, उसका नाम है, वाज, very thrusty इट लुक्ट एवरिवेर बट कुट नोट फाइंड वाटर, वो चारो तरफ देख रहा था है, पर उसे पानी नहीं मिला suddenly it saw a pitcher, when it tried to drink water, it found there was very little water in the pitcher, अब उसने क्या देखो यहाँ पे, कि बहुत कम पानी था, जो आपका मटका था, उसमें बहुत कम पानी है, it saw pebbles lying nearby, pebbles जो कंकर होते हैं, जो पत्थर होते हैं, stones, तो उसने चारो तरफ क्या, छोटे छोटे पत्थर थे, जो pebbles कंकर थे, वो देखे, उसने, I have an idea, उसके mind में एक idea आया, it put the pebbles into the pitcher, one by one, उसने क्या किया, जो यह stones थे, जो pebbles थे, कंकर, वो उसने, one by one, जो आपका मटका था, उसमें डालने शुरू कर दिए, the water came up, अब क्या आया, पानी वो उपर आ गया, चरपी ड्रेंक वाटर एंड फ्ली होए, चरपी ने पाने पिया, और ओण गया, now next, do you want to be like चरपी, क्या तुम भी चरपी की तरह बनना चाहते हो, do you want to know, how the water in the pitcher came up, कि जो पीचर में पा चीज़ डालते है, जो उसमें डिप हो जाता है, पुरी तरह से तो उससे क्या होता है, water level होता है, वो उपर आ जाता है, तो जैसे कोवे ने, जो क्रो था, उसने पेबल्स डाले, मटके में तो पानी उपर आया, तो अभी आपको ये करके देखने है, activity, take two glasses of the same size, आपको two glasses लेने है, same size के, fill half of each glass with water, आपको क्या करना है, water से दोनों glasses को half half कर लेना है, जैसे half half fill कर लोगे, इनको, आपको half half fill करना है, you have to put termarine imli seeds in the first glass, यानि आपको कौन से seed डालने है, इसमें, imli seeds, ओके, तो आपको first glass में, आपके imli seeds डालने है, raise the water to the top, So, guess how many seeds you will need to put in, अब आपको देखना है कि water, जब top में, यानि glass full हो जाएगा, उपर पानी आएगा, तब तक आपको कितने बीज imli के डालने पड़ेंगे, how many seeds you need, कितने imli के seeds आपने पानी में डाले, ताकि पानी उपर तक glass के, उपर तक फिल आगया, जैसे, यहां तक पान करना है, okay, now do it, अब second glass में, count the number of seeds used, यहां पर आपको, जितने आपने imli के seeds टाले हैं, वो आप लिखोगे, अगर आपके पास imli के seeds नहीं है, तो उसके according आप कुछ imli के seeds जैसी ही, कुछ आपके घर में आपको मिल जाए चीज़े, तो वो भी आप डाल सकते, okay, now put the same number of marbles in the second glass, अब आपको क्या करना है, same number of marbles, marbles क्या होते हैं, कंचे जिससे आप खेलते हो न, तो same number of marbles in the second glass, अब आपको second glass में क्या करना है, जितने आपने imli के seeds डाले हैं, उतने ही आपको same number of marbles उसमें डालना है, what happened, अब देखोगे आप, जब आपने imli के seeds डाले तो पानी धिर आप marble लालो कि पानी गिलास के उपर से आएगा, यानि जल्दी पानी किस में आएगा उपर? Marbles में, okay? Repeat it with stone. अब आपको stone से repeat करना है, What happened now? Talk about it in the class. अब आपको देखना है कि किस में पानी सबसे ज़्यादा जल्दी उपर आता है, आप stone भी डाल सकते हो, used in your house for each of the following. अब आपको only mugs और bucket लिखने हैं यहाँ पर, क्योंकि water is very useful for us, हम कोई भी दिन में activity करते हैं, खाना, बनाना, hand wash करना, सब में क्या करते हैं, वोटरी यूज करते हैं तो how much आपको कितना पानी होता है, वो यूज होता है, वो आपको यहाँ पर दिखाना है, जैसे आप taking ए बात जब आप नहाते हो, तो कितना पानी लेते हो, one bucket, तो यहाँ पर आप क्या लेते हो, one bucket, आप पूरी spelling लिखोगे, मैं यहाँ वन पी लिख रही हूँ, जब ममा washing कपड़े करते हैं, आप washing में आप ममा से पूश सकते हो, यहाँ तो मैं खुद clothes wash करती हूँ, तो मेरी 3 bucket पानी लग जाता है, तो मैं यहाँ पर क्या लिखोगे, 3 वो आपके clothing पर depend करता है, अगर ज़्यादा होँगे, तो वो क्या होगा, आपके कपड़े ज़्यादा होँगे, तो ज़्यादा पानी लगेगा, कम होँगे तो कम, लाइक दिस, जब ममा बरतन साफ करती है, जो vessels है, वो धोती है, तो कितना पानी लगता है, तो यहाँ भी क्या लिख्या है, वन बकट, ओके, अब आप कितना पानी पीते हो, आप देखो, मैं मग्स में और बकट में लिखना है, तो आप कितना पानी पीते हो, वो आपको यहाँ लिखना है, कि आप वन मग पानी पीते हो, याँ टू मग, तो यहाँ मैं लिख रही हूँ अपने लिए, टू मग, तो मैं two mug पानी पीती हूँ तो मैंने यहाँ पे लिख दिया two mug ओके now next guess and then find out how many mugs of water fill one bucket अब आपको देखना है कि how many mugs जो आपका mug है अगर वो water से one जो bucket होती है आपको उसमें कितने mug पानी आएगा how many mugs of water fill one bucket तो जो मैंने किया तो मेरी जो bucket है वो 18 mug जब मैंने उसमें 18 mug पानी water डाला तो वो fill हो गई तो उसी तरह आपको देखना है कि आपके घर में mug का size क्या और वो bucket को कितने दिर में fill करेगा यानि उसमें कितने mugs पानी आएगा वो आपको साथ में count करना है और फिर अपनी books में लिखना है how many buckets of water do you use to take a bath अब आपको how many buckets of water do you use to take a bath जब आप नहाते हो तो कितना पानी यूज करते हो तो one bucket how many mugs of water do you use to take a bath अब आपको how many mugs बताने है अब देखो यहाँ पर हमने क्या पुला कि हम take a bath नहाते time one bucket यूज करते हैं और one bucket में कितने mugs आए थे 18 तो अब how many mugs of water do you use to take a bath तो यहाँ भी क्या लिखेंगा 18 mugs तो यहाँ पर आपको यहाँ आप major करोगे खुद major करोगे कि आपके कितने mugs पानी है जो mugs of water है जो आपके bucket को fill करेंगे और वही आप यहाँ पर लिखेंगे now next how much water will fill a balloon अब बताना है how much water will fill a balloon कि कितना पानी एक balloon में आएगा देखो वो तो balloon पर डिपेंड करेगा अगर small balloon होगा तो उस पे half mug भी आ सकता है है ना जो small balloon होगा तो उसमें half mug भी आ सकता है बिग होगा तो 1 mug आ जाएगा अगर उससे भी बड़ा होगा तो 2 mugs आ जाएगा उसके according हमें ये balloon के according होगा how much water is needed to fill a water gun water gun मेंज पिछकारी जो आप खोली पर पिछकारी यूज करते हो कि उसमें कितना पानी आपको उसे भरने के लिए चाहिए तो वो भी पिछकारी के size depends करता है जो small पिछकारी आती है उसमें half mug आ जाएगा one mug भी आ सकता है ओके और two mugs भी आ सकते हैं जो आजकल बड़ी हुई चलिए जो आप पीछे टांग के चलते हो उसमें three या four mugs भी आते हैं तो वो भी है आपके पास जो भी पिछकारी है उसमें आप कितना पानी फिल करते हो वो आपको यहां पे लिखना है I can drink nine buckets of water at once अब यहां पे camel है वो क्या कहरे कि I can drink nine buckets of water at once कि मैं एक time में nine bucket पानी पी जाता हूँ यानि nine ball की जो पानी होता है आपका वोटर वो वन टाइम में पीता है ओके how many buckets can two camels drink at once अब आप तो आने two camels देखो आप one camels हो कितना पानी पीता है nine bucket तो अगर दो जाएंगे तो कितना पियेंगे when there are two camels then nine plus nine तो आप यह भी लिख सकते हो nine plus nine और यह भी लिख सकते हो two multiply by nine तो two nine जा eighteen तो यहाँ पर क्या है कि I can drink nine buckets of water at once जो camel होता है वो nine buckets water वो एक time में पीता है तो आपको two camels का बताना है तो nine plus nine भी कर सकते हो और यहाँ पर nine two time repeat हो आप one two two nine जा eighteen यह nine plus nine करोगे तो भी क्या आएगा eighteen ओके students आपको यह work करना है अपनी नोट बुक में करोगे और गूगल मीट जोइन करोगे ओके थेंक यू have a nice day आपको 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 आपक